नमस्कार, NATION24 में आपका स्वागत है। मैं नीरज। बिहार में पंचायत चुनाव को लेकर जो है, जैसे जैसे कोरोना काल में जो वायरस की जो स्थिति थी, जितना भयावह था उससे कम होता जा रहा है, उस उसी के अनुसार अब समीक्षा भी जारी है और लगातार ये कोशिश हो रही है कि कितना जल्दी जो है पंचायत चुनाव कराया जाए और नए मुखिया लोग को चुन के पंचायत में नए विकास की बातें कहा जाए। इसी क्रम में NATION24 की टीम जो है पूरे बिहार के पंचायत के दौरे पे है और हर पंचायत में जाके वहाँ का समस्या सुन रही है, जनता से बातें कर रही है, कितना काम हुआ है, कितना काम नहीं हुआ है, इन सारे चीज़ों को देख रही है और वर्तमान मुखिया से भी मिलके उनसे समझना चाह रही है कि आखिर उनको विकास में कहाँ दिक्कत आई, कैसे समस्या आया, कितना विकास कर पाए, कौन कौन योजनाओं पर काम किए, ये सारे चीज़ों पे हम लोग जो है समीक्षा कर रहे हैं, लेखा जोखा देख रहे हैं और बात भी कर रहे हैं। इसी क्रम में अभी हम पहुंचे हैं सोनावा पंचायत में और जिला जो जिला पटना पड़ता है और हमारे साथ मौजूद हुए हैं भीम रविदास जी जो यहाँ के वर्तमान मुखिया हैं। तो आइए आज हम इनसे बात करते हैं इनके पंचायत को लेके और जानते हैं कि इनके पंचायत में इनके द्वारा कितना विकास हो पाया 2016 से 2021 के बीच और क्या-क्या समस्या आई, कैसे काम हुआ, इंदिरा आवास की क्या स्थिति रही, कैसे इन्होंने जांच किया, इन सारी चीज़ों पर भी इनसे चर्चा और परिचर्चा करेंगे और जानेंगे इनसे इस पंचायत के बारे में इनके ही जुबानी। NATION24 में आने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
विगत पाँच सालों में कितना विकास कर पाए अपने सोनावा पंचायत में 2016 से 2021 तक में?
पंचायत में जो कार्यक्रम हुआ है वो जल नल की जो योजना है, जल नल की योजना जो बाढ़ क्रियान्वयन प्रबंधन समिति के तहत जो काम कराया गया है, हमारे यहाँ लगभग बिल्कुल जल नल का काम पूरी हो चुकी है, कुछ ही बाकी है जो कि अभी कराना है, कुछ ही बाकी है। और सभी हम लोगों ने वार्ड सदस्य के तहत मिल करके हमने काम किया है कि जो कि जनता का सुख सुविधा पहुँच सके और सुख सुविधा पहुंच सके।
जी।
और जो गली नली की बात रही, गली नली का पैसा हमारे यहाँ आवंटन ही अभी कम है, जो कि जो कुछ जितना चाहिए उतना नहीं हो पाया है, लेकिन जो पैसा के सरकार के आवंटन के अनुकूल हमने गली नली का भी काम किया हूँ।
देखिए, जनरल के भी आपने भी बताया कि वार्ड सदस्य के साथ मिलके जो है पूरे क्षेत्र, पूरे पंचायत में हर वार्ड, कितना वार्ड है टोटल आपके यहाँ?
मेरे यहाँ पंद्रह वार्ड है।
तो पंद्रह वार्ड में आपने काम किया है, बट कुछ वार्ड जब हम घूमे थे तो वहाँ पे समस्या थी। कुछ वार्ड में लोग कह रहे थे कि पानी नहीं मिलता है, कुछ वार्ड में कह रहे थे पाइप सही नहीं दिख रहा है हमको। तो ये क्या है, क्या कारण है, क्या वार्ड के साथ सही ढंग से तालमेल नहीं बैठ पा रहा है?
मैं वैसा तो है, कुछ ऐसे काम मैं भी बता रहा हूँ कि कुछ गलत अभी हुआ ये है कि जो कि अभी कुछ लोगों का पानी जो ऊंचा से और क्या बोलता है ये बिजली जो बढ़िया से नहीं मिल पाती है, उसका वोल्टेज न मिलने के कारण उनकी पानी अभी भी सही ढंग से जहाँ पहुँचना चाहिए वो नहीं पहुँच रहा है। मैं खुद महसूस कर रहा हूँ।
इसके लिए कुछ सोच रहे हैं आप?
मैं ज़रूर सोच रहा हूँ कि इसको जो भी अगर कुछ राशि आए कि उनको दे दूँ कि ये ताकि ये काम करा सकें।
अब हम गली नली का जो आप बताएं कि इस गली नली सारा सड़क निर्माण हो गया है, तो क्या लगभग लगभग पूरा हो गया है या फंड की कमी का नहीं बाकी है?
नहीं, अभी पूरा काम नहीं, फंड के कारण ही जो कि जितना सरकार का आवंटन थी उस हिसाब से मैंने काम किया हूँ।
जी, तो सर अभी जितना बाकी है उसके लिए क्या राशि के लिए आपने सर, सरकार से अनुरोध किया है?
मैंने सरकार से आवंटन किया हूँ, मांग किया हूँ कि जो हमारी गली नली जो बाकी रह गए, अधूरे रह गए, उनकी पूरी की जाने के लिए पैसा दी जाए।
अच्छा, तो एक चीज़ बताइए कि जब सड़क निर्माण हो गया, गली निर्माण हो गया, और जब नली का आप निर्माण करते हैं तो नली में तो खराब पानी जो घर से निकलता है वो बहाते हैं, उसका व्यवस्था क्या किया है आपने, कैसे उसको निकाल के आप बाहर करते हैं?
अभी तक वो बहाने के लिए मेरे यहाँ अभी सही सलामत व्यवस्था नहीं की गई है, जो कि उसको चाहिए था कि सोख्ता बना करके या जो पोखरा खनाया जाता है उसी के माध्यम से खना करके उस पानी को गिराएँ, लेकिन वैसा हो नहीं पाया है अभी, वो आवंटन की कमी से अभी हो नहीं पाया है।
हम्म, जी जी, तो पानी कहाँ जा रहा है?
पानी अभी जो गोबरा गुबड़ी है वैसा ही जो चल रहा है, जैसे पहले चढ़ा था उसी तरह से अभी भी चढ़ रहा है।
जी, अब हम बात करते हैं इंदिरा आवास का। आपको ही पता है कि इंदिरा आवास आवासीय प्रधानमंत्री आवासीय योजना है, जिसके तहत जो है गरीब गुरबों को जो इनके ऊपर छत नहीं है, जिनके माथे के ऊपर, उन लोगों को जो है छत दिया जाता है, पक्के मकान बनाने के लिए पैसे आवंटन किए जाते हैं। तो वैसे कितने लाभार्थी हैं आपके यहाँ, आपके पंचायत में, जिनको ये लाभार्थ के लिए जो है आपके पास लिस्ट आया और जाँच के बाद आपने उन लोगों को ये मुहैया कराया अपने माध्यम अपने माध्यम से?
2011 के जनगणना के अनुकूल हमारे यहाँ जो इंदिरा आवास का स्थिति है, जिसमें लगभग मेरे यहाँ 200 पक्के मकान बन चुके हैं और जो अति आवश्यक है उन लोगों का सूची में नाम ही नहीं था कि उन व्यक्ति को दे सके। वैसे व्यक्ति का नाम था कि जिनको वो ज़रूरत ही नहीं था, वो सब चीज़ से पूरी थे, उन व्यक्ति का नाम था, इसीलिए मैंने उनको डिलेक्ट करा दिया गया। 200 मैंने दिया हूँ।
मतलब आपने उनको हटवाने का काम किया,
जी जी, हटवाने का काम किया ताकि वो सुखी संपन्न है, इसलिए जो चाहिए जिन व्यक्ति को मिलने के लिए हमने सरकार से गुजारिश की है।
गुजारिश की है। तो तो वैसे कित वैसे कितने लोग रह गए हैं जिन जिनको वैसे कितने लोग हैं जिनको मिल गया?
अभी वैसे जो अभी हमारे पंचायत में तो बहुत सारे ऐसे हैं कि अभी कम से कम एक हज़ार से गरीबों का मिलना अति आवश्यक है। इंदिरा आवास की अति आवश्यक है, जो कि घर रहने का घर अभी तक नहीं सरकार की तरफ से मैंने जो सरकार की आदेशानुकूल जो मैंने था उसको दिया, और अभी जो चाहिए वो वर्तमान अभी नहीं दे पाया हूँ।
अब हम बात करते हैं आयुष्मान भारत कार्ड की, जिसके तहत गरीब का इलाज के लिए जो है आपको पाँच लाख तक इलाज होना है गरीब का, मुफ्त इलाज के लिए सर भारत सरकार ने इसका व्यवस्था किया है हर पंचायत के लिए, हर गरीब के लिए। तो आपके पंचायत में वैसे कितने लोग को कार्ड बन पाया जिनको इसका लाभ मिल सके?
हमारे पंचायत में लगभग जो आयुष्मान भारत के कार्ड बना है वो कार्ड तो आ गए हैं, लेकिन उनको अभी मतलब क्या बोलता है, ऑनलाइन नहीं हो पाया है।
जी, हम्म हम्म,
ऑनलाइन नहीं हो पाने के कारण जो कि अभी सही सलामत से उसका सही यूज ही नहीं किया गया, बस मात्र उसे यूज अगर हुआ होगा तो पाँच परसेंट सरकार का वो जो राशि है स्वास्थ्य विभाग का, स्वास्थ्य विभाग का वो पाँच ही परसेंट बन पाया है और उससे अभी कोई ज़्यादा फ़ायदा वायदा हुआ है नहीं, जो कि हमारे अभी बहुत सारे जनता ऑनलाइन के मामले में जानते नहीं।
जो पाँच लाख तक स्वास्थ्य विभाग जी,
मैंने समझाया कि इससे सरकार की व्यवस्था को जो हम गरीबों का जो लाभ मिलेगा अगर इसे बना लेने से जो हमारी बीमारी और दुख में काम आएगा, वो अभी तक बना नहीं पाए हैं, केवल पाँच ही परसेंट अभी बना पाए हैं।
तो उसके क्या राशन कार्ड किससे भी मिलान पे भी कुछ ऐसा है क्या?
राशन कार्ड पर तो है, राशन कार्ड
दिक्कत वैसे लोग का भी नाम है राशन कार्ड में जिनका नहीं बन पाया क्योंकि राशन कार्ड से तालमेल नहीं हो रहा है।
राशन कार्ड का हमारे पंचायत में लगभग सिक्सटी परसेंट कट गया और फोर्टी परसेंट में कट फोर्टी परसेंट मिलता है।
जी। हम्म।
उनको अभी अनाज मिल रहा है, जो जैसे सरकार का स्थिति है, जिस अनुकूल चलाते हैं वो अनुकूल चल रही है और सही समय से नहीं मिलता है।
मनरेगा पे कितना काम कर पाए?
मनरेगा पर काम जो मनरेगा पर काम जो अभी एक दो तीन चार पाँच छः गो योजना चली है।
जी।
छः योजना में छः की आगे दो दो पर तीन पर काम चल रही है।
सारा कंप्लीट हो गया?
नहीं, तीन अभी काम, तीन कंप्लीट है, तीन पर काम चल रही है।
तीन पर काम चल रहा है। अब हम बात करते हैं शौचालय की। स्वच्छ भारत के तहत जो है हर पंचायत में हर घर तक शौचालय पहुंचाना है, जिससे कि लोग बाहर ना जाएं, शर्मिंदगी का सामना ना हो, वातावरण प्रदूषित ना हो और लोग सम्मानजनक जीवन जी सकें। तो आपके पंचायत में शौचालय की क्या स्थिति है, कितना बन पाया, वो डी हुआ है या नहीं?
मेरे पंचायत तो ओडीएफ हो गया है, लेकिन अभी कुछ फिफ्टी परसेंट लोगों का राशि ही बाकी है, जो कि सब कुछ काम हो चुका है।
जी।
सब काम होने के बावजूद ओडीएफ वगैरह हो चुका, क्या बोल जो फोटो तो लिया जाता है वो तक वहाँ तक हुई है। फिर उसके कार्यक्रम अभी तक जो कार्यक्रम जो लॉकडाउन के चलते उनकी पैसा भुगतान नहीं की गई है। हमने कोशिश सरकार से भी की है कि इनको पैसा भुगतान की जाए ताकि स्वच्छ भूत स्वच्छ भारत का जो अभियान चला है लोगों का मुहैया पहुँचे और लोगों का जो कीटाणुओं से बच पाए तो कि स्वच्छ लैट्रिन बन जाए, स्वच्छ रहें, जो कि कीटाणुओं से बच पाएँ।
स्वच्छ रहें, स्वस्थ रहें और स्वस्थ रहें,
लैट्रिन अगर बन जाएगी तो उनकी स्वच्छ होंगे, जीवन जिएंगे।
जीवन जिएंगे। चलिए अब हम बात करते हैं जल जीवन हरियाली की। जल जीवन हरियाली की क्या स्थिति है, कितना काम किए हैं जल जीवन हरियाली?
जल जीवन हरियाली का भी काम जो भी हुआ है वो पूरी अधूरी है।
हम्म। जी।
जल जीवन का काम अभी पूरा नहीं हुआ है। जो मेरे पंचायत में हुआ है, मेरे ख्याल से मैंने देखा भी, समीक्षा भी की है, वो जल जीवन का हरियाली का काम अभी पूरी अधूरी है, पूरी अधूरी।
हम्म। अच्छा, इसको कैसे पूरा करेंगे?
इसको करने का जल संसाधन विभाग का है, जो विभाग से उनको आवंटन देना, वो आवंटन देंगे तो उनकी पूरी की जाएगी।
मतलब आवंटन ही नहीं दे रहे हैं।
आवंटन ही नहीं मिला है तो जल जीवन का जो हुआ है खुदाई, उसको आवंटन ही अभी तक नहीं प्राप्त हुआ है।
अच्छा, चलिए अब हम बात करते हैं चुनाव को लेके कि चुनाव जब आएगा, आगामी चुनाव, जब अभी कोरोना का इस रफ्तार धीमी हुआ है, अब समीक्षा होने जा रहा है चुनाव के ले, के लेके कि चुनाव कब कराना है, कैसे कराना है, उसका सूचना जारी होगी। तो क्या तैयारी है, कैसे चुनाव में जनता के बीच जाएंगे और कौन-कौन से मुद्दों को लेके जाएंगे?
जनता के बीच तो हमारी जो कि काम करेंगे उसी काम के मुद्दा पर ही जाना होगा, क्योंकि वैसे जनता नहीं रहेंगे कि हम कहेंगे जो सुनेंगे।
जी।
जो काम हमारी देखेंगे, काम अगर किया हूँ तो मुझे फिर दोबारा बहुमत में लाएंगे या अन्यथा नहीं लाएंगे।
सामुदायिक भवन कितना है?
समुदाय भवन एक दो तीन चार पाँच सात हुआ है, सात।
सात है। पंचायत भवन, पंचायत राज्य सरकार भवन,
पंचायत भवन एक है, पंचायत राज सरकार एक है।
सबकी स्थिति बेहतर है?
ये सबकी स्थिति पंचायत भवनों का नहीं अच्छा है, साथ में दो तीन का मतलब छत कब गिर जाएगा उसका कोई अता पता नहीं, अंगला जंगला है ही नहीं।
तो इसको देख रेख क्यों नहीं किया गया है?
इसको देख रेख की अब, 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 क्या बोलते हैं, राशि के अभाव में नहीं की गई। हम लोगों का आदेश तो है कि उनको मरम्मत करें, लेकिन राशि के अभाव में उनको नहीं मरम्मत की गई है।
देखिए, एक बहुत बड़ी बात सामने आई है कि इनको जब भी मैं पूरी बातें अभी आपको अपने माध्यम से दिखा रहा हूँ और हमारे मुखिया जी जो अभी सोनवा पंचायत के हैं, ये स्पष्ट तौर से कह रहे हैं कि राशि के अभाव में बहुत सारे कार्य जो है पूरा नहीं हो पाए हैं। तो मुझे लगता है कि सरकार को, अधिकारियों को इस पर संज्ञान लेना चाहिए और कहीं ना कहीं जहाँ राशि के आवंटन की ज़रूरत है, क्योंकि विकास तभी होगा जब सरकार राशि आवंटन करेगी मुखिया जी और वार्ड सदस्यों को इनके माध्यम से, और तभी जाके जो है ये पैसे जब लगेंगे विकास के लिए तो जाके फिर जो है पंचायत का विकास होगा और होगा। तो कहीं ना कहीं जो है राशि ही दिक्कत आ रही है विकास करने में। तो सरकार जो बात कर, माननीय मुख्यमंत्री जो बात करते हैं कि हर पंचायत में विकास होना चाहिए, विकास दिखना चाहिए, तो कहीं ना कहीं इसके आड़े जो है राशि आ रहा है। तो मुझे लगता है कि सरकार को और अधिकारियों को इस पर संज्ञान लेते हुए जल्द से जल्द राशि उपलब्ध कराना चाहिए, जिससे जो है ये लोग जो हैं विकास की जो बातें करते हैं, विकास की जो गाथा की बात करते हैं और जो स्थिति बनी हुई है उसमें पूरा कर सकें और विकास दिखाए पंचायत में। बिजली की क्या स्थिति है, क्या इस पर भी कुछ काम हुआ है?
बिजली का काम तो लगभग अच्छा ही है, जो कि सभी लोगों का बिजली मिल गया है, उसमें अभी कोई दिक्कत नहीं है। लाइन भी अभी पूरी के पूरी मिल रही है, चौबीस घंटा मिलते हैं, घंटे दो घंटे के तो बात ऐसा है कि उसको देना ही पड़ेगा रेस्ट, तो इसलिए बिजली का व्यवस्था यहाँ ठीक है। और एक कमी मेरे यहाँ ये है जो कि स्वास्थ्य केंद्र है, उन पर अभी कोई बढ़िया से देख रेख के लिए डॉक्टर एएनएम की भी अभी तक कोई व्यवस्था नहीं सरकार की ओर से की गई है। और जब मेरे यहाँ हाई स्कूल की जब बात रहा, मैं सरकार से और मीडिया के माध्यम से गवर्नमेंट को पहुँचाना चाहता हूँ कि ये जो हमारी पंचायत में स्कूलों का कमी है उनको देख रेख करें और अफसरों को अफसरों को आदेश करें कि जाकर वो समीक्षा करें, जो कि अति आवश्यक है। जो कि हमारे यहाँ से पंचायत से कम से कम चार पाँच किलोमीटर की दूरी में हाई स्कूल है। इसलिए मैं सरकार से आह्वान करता हूँ कि मेरी पंचायतों को देख रेख डीएम साहब को माध्यम से दिया जाए और सर्वेक्षण कराया जाए और हमारे आवाज़ को मीडिया साहब ने पहुँचाएँ डीएम को यहाँ और मुख्यमंत्री जी के यहाँ पहुँचाएँ। मैं इनसे आपसे यही आग्रह करूँगा।
चलिए चलिए, मैं आया हूँ इसीलिए है कि मैं अपने माध्यम से आपके माननीय मुख्यमंत्री जी तक, आपके डीएम तक, आपके उच्च अधिकारियों तक जो है अपनी बातें अपने चैनल के माध्यम से पहुंचाऊं, और ये मैं कर भी रहा हूं, प्रयासरत भी हूं और कर भी रहा हूं। देखिए, एक बात आई है कि कोरोना काल में जो है, कोरोना काल में जो है लगातार जो है मतलब कि जो स्थिति बहुत भयानक बनी है, हर स्वास्थ्य केंद्र जो है अपने चरम स्थिति में पहुँच गया है, देख रेख में मरीजों की फुल बेड हो चुकी है। उसके बाद इस पंचायत में स्वास्थ्य केंद्र ना होना, स्वास्थ्य केंद्र में मतलब कि जर्जर स्थिति होना, एएनएम ना होना, डॉक्टर ना होना, कहीं ना कहीं भयावह स्थिति पैदा करता है। तो स्वास्थ्य मंत्रालय को जो है स्पष्ट तौर से बिहार सरकार को चाहिए कि इस यहाँ भी आके, जो कि पटना से काफ़ी दूर नहीं, बमुश्किल से 20 किलोमीटर के अंदर की बातें हैं, चौदह किलोमीटर है, जो माननीय मुख्य मुखिया जी बता रहे हैं कि चौदह किलोमीटर है, तो इसको कहीं ना कहीं स्वास्थ्य के मंत्रालय से यहाँ पे आके जो है यहाँ पे इनको देखना चाहिए, यहाँ पे स्वास्थ्य केंद्र में डॉक्टर को भेजना चाहिए आने में, जिससे कि यहाँ भी जो पंचायत में लोग हैं, लगभग लगभग पच्चीस से तीस हज़ार के करीब जनसंख्या के लोग हैं, उनका जाँच हो सके, उनका टीकाकरण हो सके और लोग बीमारी और भी अदर बीमारी के लिए जो है केंद्र में जा सकें और अपनी जांच भी करा सकें।
चौदह किलोमीटर।
क्या अपने मुद्दों को लेके जाएंगे जनता के बीच में?
जनता के बीच मुद्दा यह है कि मैं तो कहूँगा कि मैं अच्छा स्वास्थ्य सरकार से मेरी स्वास्थ्य की व्यवस्था की जाए, स्कूलों को व्यवस्था की जाए तो कि ताकि बच्चा हमारा लड़का और लड़कियाँ शिक्षित हों, ताकि आगे विकास हमारा भविष्य को देख रेख कर सके। नौजवानों को भविष्य बननी चाहिए स्कूलों से और बेहतर बेहतर स्वास्थ्य होनी चाहिए जो कि लोग स्वस्थ रहें और उनकी आगे की ओर बढ़ाया जाए। मैं तो यही कहता हूँ।
क्या संदेश देंगे हमारे टीवी के माध्यम से अपने पंचायत के लोगों को?
संदेश यही देंगे कि मैं पत्रकारों के साथ मैं सरकार तक आवाज़ पहुंचाई है कि हमारी पंचायत में जो भी व्यवस्था मुहैया कराया जाए और अच्छी ढंग से मुहैया कराया जाए।
तो अभी आपने सुना सुना पंचायत के मुखिया जी को, जिन्होंने स्पष्ट तौर से अपनी सारी बातें को हमारे चैनल के माध्यम से अपने माननीय मुख्यमंत्री, अपने अधिकारियों तक पहुंचा रहे हैं और कह रहे हैं कि सारे विकास की जितनी फंड आई है उतना विकास हमने कर रखा है और जो विकास की बातें हैं, जो समस्या रह गई, जो त्रुटि रह गई है, उसके लिए फंड की आवश्यकता है जो कि सरकार को मुहैया कराना है। यदि वो मुहैया हो जाता है तो फिर ये आगे चल के और भी जो काम, जो कार्य बच गए हैं उसे ये पूरा करेंगे और पंचायत की पंचायत में विकास में जो है नए नए रास्ते जोड़ पाएंगे। आप देख रहे हैं NATION24, नमस्कार।